सो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। वहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा और वहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट सिलेक्ट कर लेना है, यानी ब्लू कलर का टिक ऑप्शन दिख रहा होगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। Then आपको क्या करना है, आपको अपना यूट्यूब ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेने के बाद में जब आप ओपन कर लोगे, लॉगिन कर लोगे, उसके बाद में यहाँ पर आपको प्रोफाइल का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर आपको your channel पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। Then आपको यहाँ पर कस्टमाइज चैनल पर क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद में आपके सामने चैनल कस्टमाइजेशन का पेज ओपन हो जाएगा। Then आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको सेकंड ऑप्शन नज़र आ रहा होगा कंटेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको चैनल कंटेंट यानी आपने जो भी वीडियोस अपलोड की है सब कुछ यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा। Then आपको यहाँ पर post पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने तमाम जितने भी post है वो सब ओपन हो जाएगी। अब जिस भी post को आपको शेयर करना है सिंपली उस post पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर डिटेल्स यानी पेंसिल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपकी जो post है वो आ गया, post की सारी डिटेल्स है वो सब कुछ यहाँ पर आपको शो हो रही होगी। Then यहाँ पर आपको साइड में लिंक का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, ये आप देख सकते हो। और यहाँ पर आपको कॉपी का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। यहाँ से आपको जो भी post है उसकी लिंक को कॉपी कर लेना है और आप इस लिंक को आप जहाँ पर भी Social Media पर शेयर करना चाहते हो, ग्रुप में शेयर करना चाहते हो, स्टेटस पर लगाना चाहते हो, सिंपली आप वहाँ पर लगा सकते हो। जैसे ही कोई ऑडियंस आपके इस लिंक पर क्लिक करेगी वो रीडायरेक्ट हो जाएगी आपके इस post पर और लाइक्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। और यूट्यूब भी धीरे-धीरे आपकी इस post को और आगे लोगों तक पहुंचाएगा। इस तरीके से आपकी वीडियोस पर आप आसानी से शेयर करवा के लाइक्स इंक्रीज़ कर सकते हो और post को वायरल करवा सकते हो। I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। यदि सीखने को मिला है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।